हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंग्लिश सब्जेक्ट क्लास टेंथ के लिए। इंग्लिश सब्जेक्ट क्लास टेंथ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो ये होने वाली है आप सभी के लिए, क्योंकि इसमें आप सभी को बताने वाले हैं क्यों आपको अंग्रेजी सब्जेक्ट का अवतार गाइड लेना है। कई बच्चे कह रहे हैं सर मैंने मास्टरमाइंड ले लिया है, Question Bank le लिया है, लेकिन आप सभी को केवल अवतार ही लेना है इंग्लिश के लिए। ये पर्सनली आप सभी को मैं बता रहा हूँ, ये एक पर्सनली वीडियो रहेगा आप सभी को के लिए कि ये हमारी तरफ से रिक्वेस्ट भी रहेगा आप सभी के लिए, यूपी बोर्ड एग्जाम के बेनिफिट के लिए भी ये वीडियो रहेगा कि आप सभी को केवल अवतार ही गाइड लेना है इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए। और क्यों लेना है अभी आप, आप सभी को मैं आगे क्लियर कर दे रहा हूँ बहुत ही अच्छे तरीके से। तो शुरू से अंत तक वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा अवतार आपका क्लास टेंथ के लिए है, कक्षा दस के लिए, इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए है। और इसमें आप सभी को आगे चलते हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें आप सभी को बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे विशेष सूची की बात कर लेते हैं, जो आपका दिया रहता है कितना लेसन मतलब कितना चैप्टर है आपका, तो ये सब बातें दिया रहता है इसमें। तो यहाँ देख, देख सकते हैं प्रोज से आपका आएगा सोलह मार्क्स का, ये तो Question Bank में भी दिया हुआ है। और पोएट्री से आएगा सेवन मार्क का, और यहाँ सप्लीमेंट्री से आएगा बारह मार्क्स का। यहाँ से आप देख लीजिए ट्रांसलेशन का आएगा चार मार्क्स का, और इंग्लिश ग्रामर का आएगा पंद्रह मार्क्स का, और कंपोजिशन का आएगा सोलह मार्क्स का। ये सब बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। यहीं पे कितने कौन से आपको कितना पढ़ना रहेगा, किस प्रो से कितना पढ़ लें, कितना पोएट्रीज पढ़ लें, कितना आपको सप्लीमेंट्रीज पढ़ लें, और कितना हम ग्रामर पोर्शन पढ़ लेंगे तो अच्छे नंबर आ सकते हैं। ये सब बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। तो आइए अब बढ़ते हैं आगे, क्यों आपको यही लेना है ये भी हम देख लेते हैं। अभी तो ये सब बातें होंगे। अब बात करते हैं इसमें आपको चैप्टर पे आते हैं, सीधे चैप्टर वाइज में आते हैं कि यहाँ से आपको क्या बेनिफिट मिलने वाली है। तो ये रहा पोर्स से आपको सबसे पहला आपका चैप्टर जो है वहां से इसमें ये बातें जो है कि जैसे आप मान लेते हैं कोई एक पैराग्राफ है, Question Bank में आपको नहीं दिया रहता है, इसे समराइज कर देता है। समराइज करने में पूरा पैराग्राफ दे देता है और उसका अर्थ भी यहाँ पे साइड में आपको बता देता है। जबकि आप जब भी आपको इंग्लिश में यहाँ से पढ़ेंगे तो यहाँ से जब पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको साइड में ही इसका दिया रहेगा उच्चारण, हिंदी अर्थ दिया रहेगा, तो यहाँ से आपको याद करने में बहुत ही अच्छा रहेगा।
कई बच्चे हिंदी मीडियम से होते हैं, उनको नहीं याद है। यूपी बोर्ड में जो भी होंगे वो हिंदी मीडियम से ही होंगे। कुछ बच्चों को न समझ में नहीं आता उतना इंग्लिश, हम हम भी उसी दौर से गुजर चुके हैं। कई बच्चे नहीं समझ पाते हैं, तो इसके के लिए आपको बेनिफिट ये रहेगा कि इसका हिंदी भी दिया है साइड में, तो जब भी आप पढ़ेंगे ये तो इसके साइड में इसका हिंदी भी पढ़ते जाएंगे, तो इससे ये होगा कि आपको क्वेश्चन करने में बहुत ही आसानी रहेगी, बहुत ही सहायता मिलेगी आपको क्वेश्चन करने में। इसमें हर एक चैप्टर में आपको अर्थ दिया गया है, तो आप इसे देख लीजिएगा। अर्थ जिसमें भी दिया रहेगा आप उसे जरूर लीजिएगा। तो अर्थ केवल किसमें दिया, अवतार गाइड में दिया, तो अवतार गाइड आप जरूर लीजिएगा। ये कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है आपके लिए, मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है। इसे आप सभी को बेनिफिट के लिए ही बता रहा हूँ। जिसको ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लेगा अवतार गाइड, जो लेगा अवतार गाइड वो नीचे कमेंट करेगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट बेनिफिट के लिए। नेक्स्ट बेनिफिट ये है इसमें कि जो आपका क्वेश्चन दिया रहता है, क्वेश्चन दिया रहे, चाहे पैराग्राफ दिया रहे, चाहे कुछ भी दिया रहे, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट कर कर दिया रह रहा है। इसमें एक और बात है आपको देखने को मिलेंगे, जैसे क्वेश्चन देखिए यहाँ पे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क कर कर दे दिया रह रहा है। तो जो भी इंपॉर्टेंट मार्क कर कर दिया रहेगा उसे आप अच्छी तरीके से याद करेंगे। और इसमें एक और बात दिया है, देखिए यहाँ पे थर्ड बेनिफिट मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कहा गया है। कुछ क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट कर कर दिया गया है, जैसे ज्यादा जो बार पूछे जाते हैं, ज्यादा रिपीट किए जाते हैं, वो सब भी क्वेश्चन आपको इसमें दिया गया है। तो इसमें आप देखिए कि यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर कर दिया रहा है, तो यहाँ से आपको यहाँ से मालूम हो जाएगा ये क्वेश्चन आने के लिए बहुत ही ज्यादा चांस है, तो इसे आप जरूर याद कर कर जाएंगे। हंड्रेड परसेंट बहुत ही बच्चे याद कर कर जाएंगे और पक्का है कि आपको मिल जाएगा ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में। तो इसी तरह करके हर एक चैप्टर में आपको दिया गया है, इस, इस इसी तरीके से इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट कर कर दिया गया है। जब आप देखेंगे कि इसका जो क्वेश्चन दिया गया है, जब आप उधर पैराग्राफ को पढ़े रहेंगे, उसका अर्थ समझे रहेंगे, तो क्वेश्चन के नीचे इसका हिंदी भी दिया रह रहा है, क्वेश्चन के नीचे इसका हिंदी भी दिया रह रहा है, जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि क्या क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, इससे आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो ये सब बातें आपको समझ में आ गई होंगी, बहुत ही अच्छा है। इसी तरह आपको ग्रामर पोर्शन में भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये तो रहा पोर्शन से, तो ये रहा आ, कौन सा इम्पोर्टेंट है, कौन सा मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपको हिंदी भी दिया रह रहा है, ये सब बातें इसमें होंगी। अब बात करते हैं ग्रामर की। तो आइए हम बात कर लेते हैं ग्रामर में एप्लीकेशन एंड लेटर्स की। एप्लीकेशंस एंड लेटर्स के बारे में जैसे बात करें तो एप्लीकेशन क्या होता है, लेटर क्या होता है, इसमें आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे समझाया गया है, जबकि आपको Question Bank में नहीं समझाया गया है ये।
अब बात करते हैं और इसके क्वेश्चन की, तो आपको ज्यादातर क्वेश्चन को ध्यान देना है, ये सब वो नहीं आएगा, लेकिन जो भी आपको पूछा जाता है कि एप्लीकेशन क्यों लिखा जाता है, लेटर क्यों लिखा जाता है, तो ये सब बातें वहां से आपको क्लियर हो जाएगी। तो आप उसे उसे भी एक बार पढ़ लीजिएगा, आपके जीवन में भी आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है ये सब, अगर अवतार गाइड को अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्कर इसमें यह क्वेश्चन में दिया है, एस्से में भी आप देख सकते हैं, एस्से में भी आपको दिया है। अगर आपकी अवतार गाइड हो तो उसे आप चेक कर लीजिएगा। देखिए एस्से में भी दिया होगा, या डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्ट हो, चाहे सेंटेंस को सही करने के लिए सब उसमें दिया गया आपको। तो ये सब बातें रही हैं आपको अवतार गाइड के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और सबसे हम पीछे बात कर लेते हैं इसके पेपर्स, जो मॉडल पेपर्स इसमें दिए गए हैं बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें दिए गए हैं, आप इसे जरूर देख लीजिएगा। इसमें देखिए मंथली टेस्ट कर कर भी दिया गया, मंथली टेस्ट वन टू थ्री कर कर दिया गया। तो आप जब भी आपको चैप्टर, जब भी आपको बुक पूरा कंप्लीट हो जाएगा आप इसे हल कीजिएगा, बहुत ही ज्यादा बेनिफिट इससे रहेगा, क्योंकि इससे आपको एक एक्सपीरियंस मिलेगा कि कैसे एग्जाम में कौन से क्वेश्चन को कैसे लिखना है। और आप खुद उसे जो भी आप इसे हल कीजिएगा, खुद उसे चेक कीजिएगा, देखिएगा कितना नंबर आपसे आ जा रहा है, बहुत ही अच्छा रहेगा। यही हम बात कर लेते हैं मॉडल पेपर वन की। यहाँ पे तीन मॉडल पेपर आपको दिए गए हैं और आंसर सही दिए गए हैं। जब इसे मॉडल पेपर को हल कीजिएगा तो इस मॉडल पेपर को हल करते समय आपको आंसर को नहीं देखना होगा, क्योंकि अगर आप आंसर देख लेते हैं तो मॉडल पेपर हल करने के लिए कोई जरूरी नहीं है। आप आंसर नहीं देखेंगे, खुद एक बार इसे हल करेंगे, उसके बाद आप मॉडल पे पेपर के जो आंसर है उससे मिलाएंगे और देखेंगे कितना हमारा सही हो रहा है। इसी तरह यहाँ पे तीन मॉडल पेपर दिए गए हैं, बहुत ही अच्छे मॉडल पेपर हैं, ठीक इसी प्रकार का आपका आता है क्वेश्चन। तो ये सब बातें हैं अवतार गाइड के लिए। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है तो इसके के लिए सॉरी थोड़ा सा, लेकिन इसमें ये वीडियो अगर आप देखें तो जरूर इसे आप अवतार गाइड इसे लीजिएगा, मेरी तरफ से यही आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में था बस इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी इंटरेस्टिंग जानकारियों के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।